इस फोन के अंदर भी मैंने अपना Facebook Messenger open करके रखा हूँ इस फोन के अंदर भी मैंने open करके रखा हूँ दोनों जगाँ पे active now जो है वो सो कर रहा है तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा कि Facebook पर आप सभी online होते हुए भी कैसे आप किसी को भी offline दिख सकते हैं देख सकते हैं कि अगर मैं यहाँ पे back करूँगा तो आप सभी देख सकते हैं कि जितने लोग भी अभी Facebook पर online है Facebook चला रहे हैं सबका यहाँ पे green dot दिख रहा है देख रहे हो ना सबका green dot दिख रहा है इसका मतलब कि अभी ये सभी लोग क्या है कि Facebook पर online है और यहाँ पे अगर आप किसी चैट के अंदर जाएंगे तो वहाँ पे आपको दिखेगा active now इसका मतलब साफ साफ है कि ये बंदा अभी Facebook चला रहा है आप हो सकते हैं कि Facebook पर किसी post को देख रहा हूँगे लाइक कर रहा हूँगे फिर भी आपको हर कोई ये जान रहा है कि ये बंदा Facebook पर किसी से बात कर रहा है तो आज मैं आप सभी को इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि कैसे आप इस चीज को बंद कर सकते हैं वो भी हमेशा के लिए यानि कि Facebook पर आप कभी भी किसी भी समय पर online रहो कोई भी नहीं जान पाएगा कि आप अभी Facebook पर online हो कि offline हो तो दोस्तो इससे पहले आप सभी भोल जाओ तो यार प्लीज इस वीडियो को एक like जरूर कर दीजेगा तो सबसे पहले आप सभी को करना क्या होगा ये देखे मेरा ये Facebook application है ठीक है तो आपको यहाँ पर करना क्या होगा यहाँ पर देखे मैंने back कर दिया फिर से आपको back करना है तो यहाँ पर देखे दो जगा आपको ये काम करना होगा पहला तो आपको Facebook Messenger के अंदर करना होगा और दूसरा आपको Facebook App के अंदर करना होगा तो पहले मैं Facebook App के अंदर बता देता हूँ तो यह देखे यहाँ पे जो आपको Profile दिख रहा है उसी के नीचे आपको एक 3 Line का Option दिखेगा तो इसी के उपर आपको क्लिक करना है और तब तक आना है जब तक यहाँ पे आपको एक Option देखने को ना मिल जाए Active Status ठीक है Active Status जो यहाँ पे आप सभी को एक Green Dot दिखता है और Active Now दिखता है ठीक है तो उसी को यहाँ पे यह कह रहा है Active Status तो इसी सेटिंग के उपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देखे आपको साफ साफ दिख रहा है कि So When You Are Active मतलब कि जब आप सभी Facebook पे Messenger पे Active रहोगे तो यहाँ पे सामने वाले को Activity Status दिखेगा अब देखो जैसे ही मैं यहाँ पे इसे बंद करूँगा तो देखेगा कि इस फोन से जो है Active Now का जो Option है वो हट जाएगा तो देखे मैं यहाँ पे इसे बंद कर दाऊँ और जैसे ही मैं यहाँ पे Turn Off कर दूँगा तो देखेगा कि उसके फोन से जो मेरा Active Now है वो हट जाएगा तो देखे अभी भी नहीं हटा है तो यहाँ पे Facebook के अंदर आप Activity Status को बंद कर दोगे फिर भी अगर आप सभी यहाँ पे मैंसेंजर में देखोगे तो यहां पे आपको Active Now दिख रहा है क्यों दिख रहा है क्योंकि आपने सिर्फ Facebook के अंदर ये Settings को बंद किया है messenger के अंदर आपने setting को बंद नहीं किया है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा कि यहाँ पे आपको अपने phone के अंदर जो messenger app है उसको open करना है तो देख सकते हैं कि मैंने messenger app को open कर लिया है अब यहाँ पे आपको करना क्या होगा कि यह जो team line का option दिख रहा है इसके उपर आपको click करना होगा इसके बाद यहाँ पे जो आपको एक setting का option दिख रहा है इसके उपर आपको click करना होगा अब click करने के बाद अब यहाँ पे आप सभी को देखिए एक option दिख रहा होगा यहाँ पे भी active status का तो इसके उपर आपको click करना है और इसी को आपको फिर से बंद कर देना है तो यह देखें यहाँ पे active status है इसको यहाँ पे हम बंद कर देते हैं तो यहाँ पे आप सभी को कुछ timing आ जाएगा कि आप इसे कब तक बंद रखना चाहते हो तो मैं हमीजदा के लिए बंद रखना चाहता हूँ इसे तो यहाँ पे until I change it तो यहाँ पे इसको pause पे click कर देना है अब जैसे ही इतना आप कर दोगे अब इस बंदे को आपका active now जो है वो दिखना बंद हो जाएगा तो दोस्तो Instagram या फिर Facebook इन दोनों के अंदर ऐसा bug रहता है कि तुरंत जो आपका green dot है या फिर active now है वो नहीं हटता है कुछ time लगता है तो यहाँ पे मैं आपको इस application को close करके दिखा देता हूँ एक बार यह देखे मैंने close कर दिया अब मैं फिर से इसको open करता हूँ फिर से यहाँ पे मैं messenger के अंदर आ गया तो यहाँ पे अब जो है कि RPG rock के उपर हम click करते हैं तो अब आप देख सकते हैं कि यह बंदा अब active now show नहीं कर रहा है जबकि यह बंदा अभी अपने messenger के अंदर या फिर facebook के अंदर active है देख सकते हैं दोनों application मेरा open है अगर मैं यहाँ पे भी आता हूँ तब भी मेरा facebook पर online show नहीं कर रहा है अगर मैं messenger के आता हूँ तो यहाँ पे भी देख सकते हैं कि active now show नहीं कर रहा है दोस्तो एक चीज अगर आप सभी ध्यान दो तो अगर आप किसी और को अपना online show नहीं कर आना चाहते हो तो आपको भी सामने वाले का ओनलाइन सो नहीं होगा तो उमीद है कि आप सभी इस वीडियो के माधेम से समझ चुके होंगे कि अगर आप अपने इंस्टाग्राम पर ओनलाइन होते हुए भी किसी को आफलाइन दिखना चाहते हो तो वो काम आप कैसे कर सकते हो उमीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आओका पसंद है तो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजएगा चैनल पर नए हैंगो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजएगा और घंटी को अभी तक आउन नहीं की होंगे तो उससे भी आउन कर लीजएगा तन्नेवाद